नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Himanshu Parashar, आप देख रहे हैं Himanshu Coaching Classes. बात आप टॉपिक टाइटल पर देख के ही आए होंगे, NRA CET पर हम बात करने वाले हैं। बेसिकली सबसे पहली बात से स्टार्ट करता हूं कि NRA CET को लेकर कोई अपडेट नहीं है। <clears throat> तो फिर मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूं? <clears throat> आपका टाइम बर्बाद करने के लिए? जी नहीं, मैं आपको बहुत सही चीज़ बताने वाला हूं आज के इस वीडियो में। NRA CET कहा गया है कि ये आ, मार्च में होना है। अब क्या होना है ये नहीं पता है, ठीक है। मुझे नहीं लगता कि ये होगा, मैं फिर वही बात बोलूंगा, ठीक है। SSC calendar के बारे में बात कर लेते हैं। SSC calendar डेफिनेटली आएगा, ठीक है। अब सिर्फ उन बच्चों को मैं लेता हूं जो प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट कर रहे हैं, वो मेरी बात को बहुत ध्यान से सुने, क्योंकि जो चीज़ जो एक्सपीरियंस्ड हैं, मतलब जिनको एक साल हो गया, छः महीने हो गए, तीन महीने हो गए प्रिपरेशन करते हुए, उनकी बात नहीं कर रहा मैं। मैं नए वाले स्टूडेंट्स की बात करूंगा जो नए नए प्रिपेयर करना स्टार्ट कर रहे हैं, फिर वो चाहे ट्वेल्थ से कर रहे हों या फिर ग्रेजुएशन से कर रहे हों। बहुत ध्यान से सुने। आप NRA CET के बारे में ज़्यादा मत सोचो, आपको मैं बताता हूं आप किस बारे में सोचो। यदि आप मध्य प्रदेश से हैं, जैसे कि मैं हूं मध्य प्रदेश से, मध्य प्रदेश में कई सारे स्टेट के एग्जाम आते हैं। आप पटवारी ले सकते हैं, आप टीचिंग वाले ले सकते हैं, एमपीपीएससी आता है, और भी कई सारे एग्जाम्स आते हैं जो कि व्यापम कराता है, पीईबी जिसे हम कहते हैं, ठीक है। यदि आप किसी अन्य बोर्ड मतलब राज्य से हैं, राजस्थान हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, और भी कई सारे राज्य जितने भी वहां से हैं, तो वहां पर भी कई सारे एमपी लेवल के एग्जाम होते हैं। यदि आप उनको टारगेट करना चाहते हैं तो आप उनको टारगेट करिए, ठीक है। एसएससी भी कई सारे एग्जाम्स लेता है, जैसे कि CHSL, CGL, CPO, MTS, ऐसे कई सारे एग्जाम होते हैं। इनके बारे में आप देख लीजिए और फिर इनमें से आप प्रिपेयर कर सकते हैं। या तो आप एमपी से रिलेटेड, मतलब स्टेट एग्जाम से रिलेटेड एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, एसएससी की तैयारी कर सकते हैं, आप बैंकिंग दे सकते हैं। बैंकिंग में आईबीपीएस एग्जाम लेता है, इंश्योरेंस का भी एग्जाम इस बार एक्सपेक्टेड है कि शायद हो। इस बार एलआईसी के आईपीओ के आ जाने के बाद, आईपीओ आ जाने के बाद ऐसा कहा जा सकता है कि उसमें वैकेंसी देखने को मिले एलआईसी में, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन में, ठीक है। दूसरा क्या है, एसबीआई लेता है, आईबीपीएस भी लेता है। आईबीपीएस चार एग्जाम कंडक्ट कराता है बेसिकली बैंकिंग के लिए, जो कि सिर्फ जो स्टूडेंट ग्रेजुएशन किए होते हैं। इसमें टेंथ ट्वेल्थ लेवल पे नहीं होता। एक बात मैं बता दूं कि टेंथ ट्वेल्थ लेवल पे नहीं होता बैंकिंग के अंदर सिलेक्शन, आपका एग्जाम भी नहीं होता, ठीक है ना। हाँ, तो ग्रेजुएशन यहाँ पे ज़रूरी है। दूसरे कई ऐसे और भी एग्जाम्स होते हैं जैसे यूपीएससी, एमपीपीएससी, एनडीए, ये सब आप जानते हैं, ठीक है।
आप अपना फोकस इन एग्जाम्स पर करिए, आप अपना फोकस इन एग्जाम पर करिए। एक बार फिर से NRA CET पर फोकस मत करिए। कारण क्या है? कारण डायरेक्ट बताता हूं। कारण यह है कि इसका सिलेबस नहीं है। अब कुछ एजुकेटर बता तो रहे हैं सिलेबस, शायद वो हो जाए, शायद गवर्नमेंट जब सिलेबस निकाले तो शायद वो ही सिलेबस निकले, पर ऐसा पक्का तो है नहीं, है ना। इसलिए जिस चीज का सिलेबस नहीं है तो उस चीज की पढ़ाई भी नहीं है, है ना। मैं आपको पूरी तरीके से फ्री कर दिया आज, तो जब तक मत देखना कोई भी वीडियो, जब तक NRA CET कोई अपना वेबसाइट ना बना ले, सिलेबस ना निकाल दे, कोई नई अपडेट ना आ जाए विथ प्रूफ के साथ, नई अपडेट विथ प्रूफ के साथ, वीडियो वाली है बाजी नहीं, है ना, हवाबाजी में बातें नहीं, वो वाली बातें नहीं सुनेंगे हम, ठीक है। हमको जब तक प्रूफ नहीं मिल जाता तब तक हम NRA CET को लेकर क्वेश्चन नहीं उठाएंगे बिल्कुल भी। हम प्रिपेयर करेंगे। मैंने आपको एग्जाम्स बता दी, या तो आप स्टेट एग्जाम की तैयारी कर लीजिए, आप अपने एसएससी की एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, आप बैंकिंग में जा सकते हैं, आप टीचिंग में जा सकते हैं, आप एमपीपीएससी, यूपीएससी, जो भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आपके माइंड में है या आप जानते हो कि हाँ यार मुझे ये करना है, बस उसमें जुट जाओ आप। बस मैं बता रहा हूँ, जॉब लेना गवर्नमेंट सेक्टर में लेना काफ़ी टफ है, इसलिए आप बस जुट जाओ, करना शुरू कर दो, मत सोचो ये सब चीज़ें, ये सब डिस्ट्रैक्शन है, मैं आपको बता रहा हूँ, ये डिस्ट्रैक्शन ही है। इसलिए आप इस डिस्ट्रैक्शन में ना फंस के आप पूरी तरीके से मेहनत करो। जो भी आपका टारगेट है, आपका टारगेट यदि एसबीआई है लग जाओ, आपका टारगेट एसएससी सीजीएल है लग जाओ पूरी तरीके से। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। एक एक चीज क्लियर कर लेना, ssc cgl का एक एक सिलेबस देख लेना, एसबीआई का एक एक सिलेबस देख लेना, एलआईसी यदि टारगेट करना चाह रहे हो तो एलआईसी का एक एक चीज देख लो, कौन कौन सी पोस्ट आती है, कौन कौन से एग्जाम होते हैं, कौन कौन से कैसे लेता है, कैसे नहीं लेता है, एग्जाम कहाँ से होता है, सिलेबस क्या है, कितनी कट ऑफ जाती है, सब देख लो। पूरा माइंड मैप हो गया, माइंड मैपिंग हो गई, अब प्रिपेयर, बस क्लियर है। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं बोलूंगा। Thank you.